नमस्कार दोस्तों, बाई सेल सिग्नल software में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि जब software होल्ड करवाता है तो कैसे होल्ड करवाता है और मैक्सिमम प्रॉफिट दिलवाने की कोशिश करता है। software की कंडीशन के मुताबिक हमें ट्रेड करना है। अगर सही सिग्नल मिलता है तो ही हम ट्रेड करेंगे। दूसरे software के जैसे buy sell buy sell buy sell बनाकर आपको कंफ्यूज नहीं करेगा। अगर यहाँ nifty का चार्ट मैंने लगाया है, ये बाई सिग्नल यहाँ पर दिया है, अगर ये बाई सिग्नल सही है या फिर गलत है वो चेक करने के लिए हमें पहले तो वो चेक करना है कि बाई के पहले अगर ऐसा ऊपर की साइड का ब्लू एरो बना है तो इसका मतलब ये होता है कि बाई सिग्नल है वो कंफर्म ट्रेड है, तो आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं। ये कंफर्म ट्रेड है, sure signal है और डेफिनेटली ये ऊपर जाएगा क्योंकि बाई के पहले ऊपर की साइड का एरो दिया है। नीचे का सभी इंडिकेटर है वो ग्रीन में बना हुआ है। साथ में हम सीट नंबर टू का भी वेरिफिकेशन लेते हैं कि डबल कंफर्म हो जाए ये ट्रेड। तो यहाँ पर देखिए हमें डबल कंफर्मेशन के लिए सीट नंबर टू में जाकर चेक करना होता है कि ये ट्रेडिंग लाइन जो वाइट कलर की बनी है उनसे मार्केट ऊपर होना चाहिए और नीचे की दोनों रिबन ग्रीन में होनी चाहिए। साथ में यहाँ देखते हैं तो सभी राउंड ग्रीन, सभी राउंड ग्रीन में है, सब इंडिकेट ग्रीन में बोल, बोल रहा है। तो इसका मतलब ये होता है कि ये जो बाय आया है वो डबल कंफर्म ट्रेड है, डेफिनेटली डेफिनेटली ऊपर जाएगा। अब मेनली बात होती है कि होल्ड कैसे होता है कि मैक्सिमम जो रैली निकलती है वो मैक्सिमम मैक्सिमम पॉइंट आप लेकर एग्जिट हो। मैंने कल भी लाइव कर कर बोला था कि nifty एंड banknifty को एग्जिट मत करिएगा क्योंकि ये अप ट्रेंड में आ चुका है और software भी बोल रहा था। यहाँ आपने देखिए तो एक ऊपर की साइड का एरो डालकर आपको सपोर्ट दिया था कि होल्ड रखिएगा ये और ऊपर जाएगा। यहाँ भी आपको बोला था ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। फिर से आपको यहाँ बोला था ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। यहाँ अगेन आपको बोला था ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। और आज भी मार्केट ने आठ तारीख को भी बोला है ये और ऊपर जाएगा, होल्ड रखिए। अब देखते हैं कल क्या होता है, एग्जिट होता है या फिर और ऊपर जाएगा। जो भी रहेगा मैं कल आपको लाइव कर कर दिखाऊंगा। तो मतलब कि ये आने से आपका आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता है कि अभी भी ये और ऊपर जाने वाला है, तो आप क्या करेंगे, होल्ड कर पाएंगे। या दूसरे software में क्या होता है, एक पचास पॉइंट का टारगेट देकर आपको निकाल देता है, पर बाद में आप उसमें री एंटर नहीं हो पाते हैं। अगर आप इंट्राडे में भी ट्रेड करते हैं तो भी यहाँ आपको, यहाँ ये आने से आप यहाँ दोबारा री एंटर होते हैं, हो सकते हैं। यहाँ भी आपको एक ऊपर की तरफ एरो डाला तो उसकी नेक्स्ट कैंडल से आप री एंटर हो सकते हैं। यहाँ भी अगर ऊपर की तरफ आया तो यहाँ भी आप री एंटर हो सकते हैं। तो ऐसे आप री एंटर भी कर सकते हैं। और दूसरा आपको होल्डिंग की जो अगर पोजिशनल में करते हैं तो होल्डिंग आपको होती है।
दूसरा किसी में मैं आपको एग्जांपल दे दूं, जैसे कि टाइटन के अंदर भी मैं कल से कल भी मैंने बोला था, दो तारीख को भी बोला था कि इसको कंटिन्यू रखिएगा जब तक इसमें कोई एग्जिट न बने तब तक। तो यहाँ मेनली आपको बाई देने के पहले तो आपको बोला था कि ये कंफर्म ट्रेड है। बाई के पहले देखिए दो कैंडल पहले ही उसने कंफर्मेशन एरो डाला था। साथ में नीचे की इंडिकेटर देखिए तो सभी ग्रीन में बना हुआ है। साथ में हम सेकंड सीट से वेरीफाई करते हैं तो देखिए तो ट्रेडिंग लाइन यहाँ पर चल रही है, मतलब कि नीचे है और मार्केट ऊपर चल रहा है, मतलब कि ये कंफर्म है। नीचे यहाँ देखिए तो सभी राउंड क्या चल रहा है, ग्रीन में चल रहा है, सभी इंडिकेट ग्रीन में है। नीचे की दोनों रिबन क्या है, ग्रीन में है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों सीट से वेरीफाई था और अच्छी तरह से ये ऊपर जाने का जाने वाला है, क्योंकि हमें दोनों सीट ने वेरिफिकेशन दिया था। अब आगे जाकर आपको मेनली होता है कि होल्डिंग सिस्टम, यहाँ आपको बोला कि ये और ऊपर जाएगा, होल्ड किए, आपको सपोर्ट मिला, आपको कॉन्फिडेंस मिला तो आप होल्ड कर पाएंगे। अगर आपको सपोर्ट नहीं मिलता है तो आप होल्ड नहीं कर पाते, थोड़ा भी ऊपर जाएगा आप एग्जिट कर लेंगे। पर यहाँ आपको सपोर्ट मिलेगा। यहाँ भी बोला था होल्ड रखिए, यहाँ भी बोला है होल्ड रखिए, यहाँ भी बोला होल्ड रखिए। तो कल नौ तारीख को हम देखेंगे कि अब ये कितना ऊपर जाएगा, जो भी रहेगा। अगर उसको लगेगा कि एग्जिट होने का टाइम आ गया है तो वो क्या करेगा, एक डाउन साइड एरो डालकर आपको एग्जिट करवा दिए करवा देगा। हमारी चैनल पर हम डेली लाइव करते हैं, सिग्नल प्रोवाइड करते हैं। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।